पंजाब की मुख्यमंतरी कैप्टन अमरिंदर और कॉंग्रस नीतान नवजोद सिंग सिद्धू के बीच का विवाद थमले का नाम नहीं ले रहा ऐसे में कॉंग्रस पार्टी अलाकमान सोनिया गांदी ने नवजोद सिंग सिद्धू के साथ साथ पंजाब की मुख्यमंतरी कैप्टन अमरिंदर को दिल्ली बुला है बताया जारा कि आगामी 20 जून को कॉंग्रेस पार्टी अलाकमान सोनिया कांधी के साथ-साथ मलिका और जुन खडगे भी बैठक में शामिल होंगे और सिद्धू वो कैप्टन अमरिंदर के भी चल रहे विवात को सुलजाने का काम करेंगे अब देखना ये होगा कि क्या 20 जून को बात बन पाएगी यही नहीं वैसे अगर देखा जाये तो नवजोट सिंग सिद्धू ने डिप्टी सियम का पद लेने से भी इंकार कर दिया क्योंकि वो कैप्टन अमरिंदर के साथ रहे कर काम नहीं करना चाहते दरसल जिस तरह से कैप्टन अमरिंदर ने लपचोट सिंग सिद्धू के रास्ते में अर्चन खड़ी की और सिद्धू को लेकर जिस तरह काउन का रवाईय था इस वजह से वो कैप्टन से नारास्ती खाईते रहे आपको बता देन अब जोट जिंग सिधू और कैप्टन के बीच चल रहे विवात की वज़ा से पंजाब चुनाओं में कॉंग्रिस को बहुत बड़ा जटका लग सकता है SPN 9 नियूस रोम की रिपोर्ट